हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले एक ही शेयर के बारे में, ITC. यस दोस्तों, ITC के बारे में हम लोग को यहाँ पे बात करने वाले। बहुत सारे लोगों ने कमेंट सेक्शन में भी पूछा था, सर ITC के बारे में हर कोई पॉजिटिव यहाँ पे क्यों बोल रहा है, शेयर इतना अच्छा भागते हुए देखने को मिल रहा है, एंड ये भी क्यों बोला जा रहा है कि ITC में तेज़ी आने के चांसेस यहाँ पे बढ़ रहे हैं। सो दोस्तों, कुछ पॉइंट्स मैं आप लोगों को यहाँ पे ज़रूर दिखाना चाहूँगा, बट आप सभी लोगों को पता है इस चैनल में मैं आप लोगों को पॉजिटिव पॉइंट के साथ साथ मैं आप लोगों को जो नेगेटिव पॉइंट्स भी है वो भी मैं ज़रूर दिखाना चाहूँगा, चाहे आप इसमें इन्वेस्टर रहे या ना रहे, क्योंकि ये दोनों चीज़ें अगर आप लोग देखते हो तो आप लोगों को अंदाज़ा आ जाता है। सिर्फ पॉजिटिव हमारे पोर्टफोलियो में, इसलिए हम लोग नेगेटिव साइड देखेंगे नहीं, ये एक बहुत ही गलत वे होता है, उसका नुकसान आप ही को यहाँ पे झेलना पड़ सकता है। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले ज़रूर कहना चाहूँगा, आज के दिन का पहला वीडियो आप लोगों ने ज़रूर यहाँ पे देखा होगा, अगर नहीं देखा है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। एंड उसी के साथ साथ दोस्तों, आप सभी लोगों को पता है कल सैटरडे है, इस स्टॉक मतलब इस चैनल के ऊपर साढ़े दस बजे पावरफुल वीडियो आने वाला है। एंड इस वीडियो का जो टॉपिक है आप लोगों ने देखा होगा, नहीं देखा तो मैं आपको वापस बताना चाहूँगा कि खुद अपने बलबूते के ऊपर मल्टी बैगर पेनी स्टॉक कैसे ढूंढे। सो एक टॉप सीक्रेट है, वो जरूर मैं आपके साथ यहाँ पे शेयर करना चाहूँगा। तो कल सुबह साढ़े दस बजे Stock Market Classes इस चैनल के ऊपर आ जाना, लिंक ऊपर आए बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड एज यूजुअल जो हम लोगों की चैनल की खासियत है, हम लोग दोनों साइड यहाँ पे बताते हैं, positive as well as negative. तो चलिए सबसे पहले आप, आप लोगों की पसंदीदा चीज़ पॉजिटिव न्यूज़ के साथ यहाँ पे शुरुआत करेंगे, ITC. सो दोस्तों, एफएमसीजी का ये बहुत बड़ा स्टॉक जो कि आप लोग देख सकते हो, आज के दिन ज़्यादा कोई खास नहीं चला, आज के दिन मार्केट भी वैसे सुस्ती था, आप लोगों को क्लियर कट देखने को मिला है। 193 के ऊपर फिलहाल ये चलते हुए देखने को मिल रहा है। एंड फिलहाल अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, यहाँ पे दो सौ रुपये का जो इसका लेवल है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि एक अगर हम लोग आम भी बात यहाँ पे करें, मतलब आप इसका अगर चार्ट पैटर्न देखोगे तो आप लोगों को अंदाजा आएगा। छः महीने का चार्ट पैटर्न दिखाना चाहूँगा, ये देखिए 200 का लेवल आप देख सकते हो। यहाँ पे मैं लाइन ड्रॉ करना चाहूँगा, कितनी बार ये 200 के लेवल पे यहाँ पे आ चुका है, एक दो तीन चार पाँच छः, यस दोस्तों छः बार इसने यहाँ पे ट्राई किया, बट अभी तक कंपनी अपने 200 के लेवल पे एग्जैक्टली 6 भी नहीं, आप देख सकते हैं यहाँ पे भी 7-8 बार कंपनी यहाँ पे 200 के लेवल पर, मतलब हम लोग कह सकते हैं बहुत ही बड़ा रेसिस्टेंट लेवल हम लोग को 200 के लेवल के आसपास यहाँ पे ITC का देखने को मिल रहा है, जो कि बहुत सारे टेक्निकल एनालिसिस भी बता रहे, जो कि बिल्कुल सही भी है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि टेक्निकल एनालिसिस खराब होता है, बट सिर्फ उसके ऊपर ही अगर आप लोग पूरा अपना जिम्मेदारी मतलब बोलते हैं ना डाल दोगे कि टेक्निकल एनालिसिस ही मुझे बता देंगे, तो दोस्तों आप एक गलत वे में हो, क्योंकि आप देख सकते हो उसके बाद भी हम लोग को ये शेयर नीचे जाते हुए देखने को मिला है। बट अगेन जो यहाँ पे कमबैक हुआ है तो वापस से दो सौ रुपये के करीब जाते हुए देखने को मिल रहा है। एंड अगर इसने दो सौ रुपये का लेवल तोड़ दिया तो जो हम लोग बोलते हैं ना टेक्निकल एनालिसिस में ब्रेकआउट, ब्रेकआउट एंड ब्रेकडाउन बोलते हैं, सो वो ब्रेकआउट की स्थिति हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल सकती है। एंड ब्रेकआउट के बाद स्टॉक में हम लोग को एक अच्छी खासी तेजी भी देखने को मिल जाती है। ये सारी चीज़ें तभी पॉसिबल होती है जब समुंदर शांत होता है। समुंदर शांत मतलब मार्केट में कोई बड़ी नेगेटिव न्यूज़ नहीं आनी चाहिए, वरना आप सभी लोग पता है बाजार गिरने के लिए यहाँ पे मतलब पूरी तरीके से अभी अच्छा खासा दौड़ चुका है, एक बड़े नेगेटिव न्यूज़ के लिए यहाँ पे इंतजार कर रहा है, ऐसा भी हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं। अगर आप इसका थोड़ा सा और बड़ा चार्ट पैटर्न देखोगे एक साल का भी, तो भी आप लोग यहाँ पे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि 200 का लेवल इसने बहुत बार कोशिश की है ब्रेक करने के लिए, बट यहाँ पे पॉसिबल नहीं हो रहा है। अगर मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ तो आप लोग देख सकते हैं जून 2020 से ये शुरुआत चल रही है, उसके बाद जुलाई में भी हुआ था कोशिश, उसके बाद जुलाई के मिड में, अगस्त में भी हुआ था, एंड वापस अभी हम लोग को नवंबर के मंथ में भी ITC 200 का लेवल के करीब जाते हुए देखने को मिल रहा है। सो इसी के कारण सब लोग यहाँ पे एक्साइटेड है कि 200 का लेवल क्या ITC यहाँ पे तोड़ पाएगा, जो कि एक मोटा मोटी लेवल यहाँ पे बताया जा रहा है। अगर वो लेवल तोड़ते हैं तो एक अच्छा खासा रैली यहाँ पे एक्सपेक्ट किया जा रहा है। तो ये था एक नॉर्मल न्यूज़ यहाँ पे जो बताया जा रहा है टेक्निकल के हिसाब से। सो दोस्तों अगर देखा जाए तो ITC आप सभी लोगों को पता है कि स्टॉक खराब नहीं है, बट बहुत बड़े कंसोलिडेशन फेज से ये स्टॉक हम लोग को यहाँ पे जाते हुए देखने को मिल रहा है। एंड इसीलिए दोस्तों मैं बार बार कहता हूँ कि पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई रखना, मतलब आपके पोर्टफोलियो में से मतलब सात आठ शेयर दस शेयर आपके पोर्टफोलियो में होने चाहिए। इसका यही एडवांटेज होता है कि अच्छे शेयर भी कभी-कभी आप लोगों को स्लो चलते हुए देखने को मिल जाते हैं। अगर मैं यहाँ पे मैक्सिमम चार्ट पैटर्न ओपन कर दूँ ITC का, तो एक सेकंड यहाँ पे मैं ओपन कर लेता हूँ, रिफ्रेश कर लेता हूँ। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कोई बड़ी गिरावट नहीं है, बट एक बहुत बड़ा कंसोलिडेशन फेज है, मतलब एक ही दायरे में ये स्टॉक अटका हुआ है। सो डेफिनेटली यहाँ पे बताया जा रहा है कि टेक्निकल्स के हिसाब से 200 का लेवल बहुत ही ज़्यादा फिलहाल इंपॉर्टेंट बताया जा रहा है। एंड उसी के साथ साथ अगर हम लोग फंडामेंटल्स की भी बात करें तो ITC का वैल्यूएशन बहुत ही अट्रैक्टिव है। अभी ये कोई भी बता सकता है, बहुत ही अच्छी खासी परफॉर्मेंस देने वाली कंपनी है। देखा जाए तो सब कुछ यहाँ पे बढ़िया परफॉर्मेंस देता है, डिविडेंड बहुत ही शानदार देता है, राइट। बट उसके बावजूद हम लोग को ये परफॉर्म करते हुए देखने को नहीं मिलता है। वैल्यूएशन की अगर हम लोग बात ही यहाँ पे कर रहे हैं तो आज के दिन का एक सेकंड में हम लोग फटाफट कवर कर लेते हैं। फिफ्टी फाइव परसेंट डिलीवरीज सत्ताईस नवंबर पे हम लोग को देखने को मिल रही है, एक करोड़ से ज़्यादा की डिलीवरीज। तो ये हम लोग कह सकते हैं कि बहुत सारे लोग इंतजार कर रहे हैं कि अगर ये 200 का लेवल टूट जाता है तो एक अच्छा खासा शॉर्ट टर्म गेन भी हम लोग को होते हुए देखने को मिल सकता है। बट आप सब लोग पता है शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर बनना या फिर एक ट्रेडर बनना थोड़ा थोड़ा कभी कभी मतलब हम कह सकते हैं कि एक रिस्की बात भी हो जाती है। अगर ये डिसीजन आपके खिलाफ गया तो आप लोगों के पोर्टफोलियो में ये स्टॉक लंबी अवधि के लिए भी यहाँ पे पड़ा रह सकता है। तो इसलिए मैं आप लोगों को कहना चाहूँगा, अगर आपका नज़रिया लॉन्ग टर्म का है तो आप लोग विचार कर सकते हैं। शॉर्ट टर्म में कभी-कभी चीज़ें महंगी भी यहाँ पे पड़ जाती है। सो वैल्यूएशन के हिसाब से बात करें तो ये कंपनी ज़बरदस्त है। बट उससे पहले मैं आप लोगों को ये भी बताना चाहूँगा कि टीसीएस, टीसीएस में क्यों दिखा रहा हूँ, क्योंकि टीसीएस भी सेम पैटर्न में था। अगर मैं आपको यहाँ पे पाँच साल का चार्ट पैटर्न दिखा दूँ, ये देखिए 2300 का लेवल बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंट लेवल बना था एंड इस वक्त जो 2300 का लेवल क्रॉस किया तो अभी जाके वो 2600 के ऊपर हम लोग को देखने को मिल रहा है। सेम पैटर्न हम लोग को ITC में भी यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो इसीलिए बहुत सारे लोग एक्साइटेड है कि यहाँ पे क्या ITC 200 का लेवल तोड़ पाएगा पाएगा या नहीं। सो दोस्तों अगर हम लोग बात करें फंडामेंटल्स की तो आप सभी लोगों को पता है ITC की बैलेंस शीट भी मतलब इतनी स्ट्रॉन्ग बैलेंस शीट है। रिजर्व देख लेना साठ हज़ार करोड़ की रिजर्व, कर्जा तो देख लेना मतलब अठारह ग्यारह सात पाँच, मतलब कुछ भी नहीं, ना के बराबर डेट फ्री ही इसको पकड़ के चल लेना।
इतना ज़बरदस्त ये कंपनी का परफॉर्मेंस है। एंड कैश एंड बैलेंस की अगर हम लोग बात करें तो लगभग तीन हज़ार करोड़ पिछले टाइम था, अभी लगभग छः से सात हज़ार करोड़ का कैश है। सो कंपनी के फंडामेंटल्स भी बहुत ही ज़बरदस्त यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। सो दोस्तों अगर हम लोग बात करें टेक्निकल के हिसाब से भी बहुत सारे लोग इस कंपनी में अभी बुलिश देखने को मिल रहे हैं, दो सौ का लेवल बताया जा रहा है। एंड फंडामेंटल्स में तो बहुत ही वैल्यूएशन के हिसाब से बहुत सारे लोग इस कंपनी में ऑलरेडी मन बना के बैठे हुए हैं। बट दोस्तों आप सभी लोगों को पता है जैसे कि हम लोग पॉजिटिव साइड तो ज़रूर देखते हैं, बट नेगेटिव साइड भी आप लोगों को ज़रूर देखने को यहाँ पे आनी चाहिए। सो, दोस्तों अगर देखा जाए तो आप सभी लोगों को पता है ITC के ऊपर मैं ऑलरेडी एक डिटेल वीडियो बना चुका हूँ कि इस शेयर की सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है। वो वाला वीडियो देखना है तो ऊपर आप आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हो, जहाँ पे आप लोगों को सारे रीजंस पता चलेंगे कि ITC का शेयर इतना अच्छा वैल्यूएशन के ऊपर देखने के बावजूद भी लोग यहाँ पे एंट्री करने के लिए कतरा क्यों रहे हैं, किस चीज़ का वो इंतजार कर रहे हैं। तो ये वाला वीडियो देख के आप लोगों को अंदाज़ा आ जाएगा। बट फिलहाल अगर हम लोग प्रेजेंटली बात करें तो ITC के लिए नेगेटिव न्यूज़ कौन सी भी है तो वो भी हम लोग देखेंगे। तो दोस्तों नेगेटिव न्यूज़ है वो है ई एस जी नॉर्म से रिलेटेड। यस दोस्तों, E S G norms, E N G standard हम लोग बोल सकते हैं। एग्जैक्टली ये क्या है तो इससे रिलेटेड मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, बट इस वीडियो में ही मैं आप लोगों को इस पॉइंट को डिटेल में यहाँ पे बताने वाला हूँ। सो दोस्तों आप सभी लोगों को पता है यहाँ पे हमारे प्राइम मिनिस्टर की स्पीच भी हुई थी, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। अगर मैं बिजनेस स्टैंडर्ड इस वेबसाइट के ऊपर भी यहाँ पे क्लिक कर दूँ तो आप लोग डायरेक्टली उस वेबसाइट के ऊपर जाएंगे एंड आप देख सकते हैं न्यूज़ है वो कोई अभी की न्यूज़ नहीं है, वो पुरानी न्यूज़ है, लगभग फिफ्थ नवंबर की ये न्यूज़ है। मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखाना चाहूँगा, ये देखिए फिफ्थ नवंबर की न्यूज़ है। बट यहाँ पे यही चीज़ है दोस्तों जो कि आप लोगों को यहाँ पे अंदाज़ा दे सकती है। सो प्राइम मिनिस्टर जी ने भी यहाँ पे क्या किया था, प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी थी वर्चुअली। सो उन्होंने किसको, किन किन लोगों को इनवाइट किया था, मेजर ग्लोबल इन्वेस्टर को। एंड उनकी शुरुआत ही यहाँ पे हो चुकी थी कि इंडिया यहाँ पे ग्रो करने वाला है एंड इंडिया यहाँ पे welcome करता है बाहर की कंट्रीज़ को भी। बट यहाँ पे बाहर की कंट्रीज़ क्यों आनी चाहिए, क्योंकि इंडिया फिलहाल यहाँ पे फोकस कर रहा है किस कंपनी से रिलेटेड, ई एस जी स्कोर से रिलेटेड। सो आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा, सो ये ई एस जी वाली चीज़ क्या है तो उसका फुल फॉर्म मैं दिखाता हूँ, जो कि अभी आप लोग क्लियर कट स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। E S G stand for environmental, social and governance. बहुत ही सिंपल भाषा में अगर मैं बोल दूँ, ऐसी कंपनियां जो कि ऐसा बिजनेस करती है, अ, जो एनवायरनमेंट को हार्म करे, सो ऐसी चीज़ों के ऊपर बहुत सारे इन्वेस्टर निवेश करने से पहले दस बार सोचते हैं। अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो ITC सिगरेट का बिजनेस, आप सभी लोगों को पता है सिगरेट से क्या होता है, धुआं हो जाता है, पोल्यूशन हो जाता है, हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं। प्लस उसी के साथ साथ सिगरेट पीना आप सभी लोगों को पता है हेल्थ के लिए भी बहुत ही हानिकारक होता है, आपको कैंसर भी हो सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को ऑलरेडी पता है, आप लोग कोई बच्चे नहीं हो। सो दोस्तों इसी के चलते हम लोग कह सकते हैं जो बड़े इन्वेस्टर रहते हैं वो ऐसे जो ई एस जी नॉर्म्स रहते हैं, ई एस जी स्टैंडर्ड रहते हैं, उसको बहुत ही मेजरली फॉलो करते हैं। आप विदेश के इन्वेस्टर को देखेंगे, बाहर दुनिया में इसको बहुत ज़्यादा वेटेज दिया गया है। इंडिया में भी वेटेज है बट उतना नहीं है, उतना सीरियसली नहीं लिया जाता जितने बाहर के देशों में हम लोग को ये चीज़ें देखने को मिलती है। सो सिमिलर चीज़ें इसीलिए बाहर के इन्वेस्टर को अट्रैक्ट करने के लिए भी प्राइम मिनिस्टर जी ने ये भी कहा था कि मैक्सिमम हमारे पास भी ऐसी कंपनी है जो कि ई स्कोर अच्छा रखती है, E S G standards and norms को प्रॉपरली फॉलो करती है। सो दोस्तों अगर हम लोग देखा जाए तो विदेश से भी आने वाला पैसा अगर किसी कंपनी में आता है तो डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं कि ITC में उसका पैसा आना ऑलमोस्ट हम लोग कह सकते हैं डिफिकल्ट है, ना के बराबर नहीं बट डिफिकल्ट है हम लोग ऐसा बोल सकते हैं, क्योंकि ईएसजी से रिलेटेड अगर हम लोग चीज़ें देखें तो एक टाइप का पोल्यूशन, उसी के साथ साथ हेल्थ हजार्डियस ऐसी चीज़ प्रोडक्ट्स रहते हैं वो ये कंपनी यहाँ पे बनाती है। एंड इसी के चलते हम लोग को ये सारी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिल रही है, जो कि ITC के लिए भी एक नीचे जाने का कारण यहाँ पे हम लोग को मेजर कारण यहाँ पे देखने को मिल रहा है। उसी के साथ साथ और भी कारण है जो कि मैं उस वीडियो में बता चुका हूँ, जिसका लिंक आप लोगों को ऊपर आई बटन पे दे दिया है। सो दोस्तों यही कहना चाहूँगा, ये कुछ रीजन है जो कि आप लोगों ने सोच समझ के डिसीजन लेना चाहिए। सिर्फ पॉजिटिव साइड देख के काम नहीं चलता है, आप लोगों ने नेगेटिव न्यूज़ भी, नेगेटिव साइड भी यहाँ पे देख लेना चाहिए एंड उसके बाद अकॉर्डिंगली बैलेंस डिसीजन आप लोगों ने यहाँ पे लेना चाहिए। सो आयो आशा करता हूँ दोस्तों मेन टॉपिक आपको यहाँ पे समझ में आएगा। जो लोग पूछ रहे थे सर क्यों यहाँ पे तेजी की बात हो रही है, तो दो मेन रीजन मैंने आपको बता दिए। टेक्निकली की बात करें तो 200 का लेवल यहाँ पे बताया जा रहा है, अगर तोड़ दिया तो बहुत ही अच्छी तेजी आ सकती है। उसके लिए भी कंडीशन है कि मार्केट नॉर्मल रहना चाहिए। अगर मार्केट में अगर कुछ अनबन हो जाती है तो डेफिनेटली वापस गिरावट हो सकती है। एंड सेकंड फंडामेंटली भी बात करें तो वैल्यूएशन के हिसाब से भी ये कंपनी अच्छी नजर आती है, बट अगर नेगेटिव साइड भी देखें तो बहुत कुछ अलग-अलग रीजन है, जैसे कि E S G norm standard भी हम लोगों ने यहाँ पे देख लिए हैं। सो आई आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।